तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आप कोई भी मोबाइल एंड्रॉयड का मोबाइल यूज़ करते हैं और एंड्रॉयड का मोबाइल में अगर आपके एप्लीकेशन में किसी प्रकार का प्रॉब्लम देखने को मिलता है, खासकर ऑटो बैक और क्रैश का प्रॉब्लम, तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे मैं इस एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ तो ये आप देख सकते हैं ऑटो बैक हो जाता है। तो आप इसको सिंपली तरीके से क्रैश भी बोल सकते हैं कि जैसा आप एप्लीकेशन को ओपन कर रहे हैं तो ऑटोमेटिक ये क्रैश कर जा रहा है और आपका एप्लीकेशन यहाँ पे ओपन नहीं हो रहा है। अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम आपको और देखने को मिल सकती है जो आपको देखने को मिलती है खासकर redmi के डिवाइस में, मी के डिवाइस में, वो देखने को मिलती है बग और रिपोर्ट वाला प्रॉब्लम। तो दोस्तों बग और जो रिपोर्ट वाला आपको जो प्रॉब्लम देखने को मिलता है वो एक्चुअली में मोबाइल के सॉफ्टवेयर से रिलेटेड होता है। तो उससे रिलेटेड मैंने वीडियो बनाया है, तो उस वीडियो को अगर आपने नहीं देखा है तो जाके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं ऑटो बैक और ये जो क्रैश वाला प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रहा है, इसको आप कैसे सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो इसको सॉर्ट आउट करने के लिए सिंपली आपको अपने मोबाइल के सेटिंग में चले जाना है और सेटिंग में जाने के बाद सबसे पहला आपको यहाँ पे काम करना है कि यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा ऐप्स का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐप्स का जो ऑप्शन देखने को मिला इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे मैनेज ऐप्स में चले जाना है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको पांच प्रोसेस को कंप्लीट करना है तो आपका ये जो प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है आपका सॉर्ट आउट होगा। ये आपको पहला प्रोसेस करना है। यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे आपको अनइंस्टॉल वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर आप यहाँ पे अनइंस्टॉल पे जाके अगर उस एप्लीकेशन को यहाँ पे सिलेक्ट करके अगर अनइंस्टॉल करते हैं तो यहाँ पे अनइंस्टॉल तो आप अगर कर देते हैं और उसके बाद फिर से अगर आप गूगल प्ले में जाके इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिएगा तो फिर भी आपको ये ऑटो बैक वाला प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि जिस एप्लीकेशन प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है सबसे पहले उस एप्लीकेशन को आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वो एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली आपको यहाँ पे टैप कर देना है और टैप करने के बाद नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा क्लियर ऑल डाटा का। तो सबसे पहला प्रोसेस आपको यहाँ पे क्या करना है, जिस एप्लीकेशन प्रॉब्लम देखने को मिल रही है उस एप्लीकेशन का क्लियर ऑल डाटा आपको कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डिलीट ऑल डाटा आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, यहाँ पे सिंपली ओके कर देना है। तो पहला प्रोसेस तो आपको यहाँ पे कंप्लीट कर लेना है। और अगर आपको यहाँ पे देख सकते हैं ऑटो स्टार्ट वाला भी ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो एक बार आप इस एप्लीकेशन को ऑटो स्टार्ट पे क्लिक करके इसको ओके कर दें। अगर आपको ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है तो कोई बात नहीं है। उसके बाद सेकंड प्रोसेस आपको क्या करना है, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि सेकंड प्रोसेस में आपको यहाँ पे क्या फॉलो करना है। तो यहाँ पे आपको फाइल मैनेजर देखने को मिल जाएगा, तो सिंपली आपको फाइल मैनेजर पे टैप करना है और फाइल मैनेजर पे टैप करने के बाद यहाँ पे आपको ऊपर में एक फोल्डर देखने को मिलेगा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ।
ये आप देख सकते हैं फोल्डर जो आपको देखने को मिला, इस पर आप जैसे यहाँ पे टैप कीजिएगा तो जिस एप्लीकेशन में आपको यहाँ पे प्रॉब्लम देखने को मिल रही है तो उसका एक फोल्डर देखने को मिल जाएगा। तो उस फोल्डर को आप यहाँ पे सिलेक्ट करके सबसे पहले उसको यहाँ पे अनइंस्टॉल कर ले। तो यहाँ पे आपको रिमूव कर देना है उस फोल्डर को। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे प्ले स्टोर से डायरेक्ट डाउनलोड किया था और ऑटोमेटिक मुझे यहाँ पे ऑटो बैक वाला प्रॉब्लम देखने को मिला था, इसलिए यहाँ पे मुझे ये फोल्डर देखने को नहीं मिलेगा। पर जो बंदा अगर आप यहाँ पे एप्लीकेशन यूज़ कर रहा है और बाद में उसको अगर ऑटो बैक का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है तो फाइल मैनेजर में वो आपको फोल्डर देखने को मिल जाएगा। थर्ड प्रोसेस आपको क्या करना है कि फिर से आपको यहाँ पे ऐप्स में चले जाना है और ऐप्स में जाने के बाद फिर से आपको यहाँ पे मैनेज ऐप्स पे क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पे मैनेज ऐप्स पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे जितने भी आपको डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको सबसे पहला काम क्या करना है कि यहाँ पे सर्च में जाना है और सर्च में जाने के बाद आपको क्या लिखना है मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे आपको लिखना है सर्विस। यहाँ पे सर्विस लिखने के बाद आपको यहाँ पे तीन एप्लीकेशन को यहाँ पे चूज करना है। तो कौन सा तीन एप्लीकेशन को चूज करना है तो पहले मैं आपको बता देता हूँ। सबसे ऊपर में आपको देखने को मिलेगा एंड्रॉइड सर्विस लाइब्रेरी का, तो इस पर आपको यहाँ पे टैप करना है और यहाँ पे टैप करने के बाद नीचे में आपको जो क्लियर ऑल डाटा देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करके इसको ओके कर देना है। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन और आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कैरियर सर्विस का। तो आप देख सकते हैं गूगल का जो आपको कैरियर सर्विस देखने को मिल रहा है इस पर भी आपको यहाँ पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्लियर ऑल डाटा पे आपको क्लिक करके इसको ओके कर देना है। तो ये आपके हो गया चार काम। पांचवा जो लास्ट जो आपको काम करना है, ये काम आप जैसे कीजिएगा तो आपका ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा। ये है गूगल प्ले सर्विस का। इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको दो प्रोसेस करना है। जैसे आप क्लियर पे करते हैं यहाँ पे सबसे पहले तो आपको क्लियर कैची कर लेना है और उसके बाद फिर से आपको यहाँ पे मैनेज स्पेस पे क्लिक करके नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा क्लियर ऑल डाटा का। तो आप देख सकते हैं जो क्लियर ऑल डाटा का जैसे आप क्लिक कीजिएगा तो ये ऑटोमेटिक ऑटो बैक हो जाएगा और आपका जो मोबाइल है डिफ़ॉल्ट में आपको यहाँ पे स्क्रीन में चला जाएगा। अब यहाँ पे जाने के बाद फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ। अब मैं यहाँ पे एप्लीकेशन को जैसे ओपन करूँगा तो ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं कि ये एप्लीकेशन यहाँ पे सिंपल तरीके से यहाँ पे ओपन हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप यहाँ पे आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। फिर से मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे ओपन करूँगा और ओपन करने के बाद देखिए मैं यहाँ पे कुछ भी यहाँ पे टाइप करता हूँ तो ये एप्लीकेशन आराम से यहाँ पे काम कर रहा है, कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे आप ये पांच स्टेप को अगर यहाँ पे फॉलो करते हैं तो यहाँ पे ऑटो बैक और जो क्रैश वाला प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है वो आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा।